हेलो किसान मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने AGRICULTURE WORLD चैनल पे। किसान भाइयों, जैसा कि आप जानते हैं ये फरवरी का महीना चल रहा है और फरवरी के महीने से माना जाता है कि नई नई हमारी सब्जियां जो है, मतलब हमारी पुरानी सब्जियां ख़त्म हो जाती हैं और नई नई सब्जियों की बुआई हम कर चुके होते हैं या करने करना होता है हमें। तो आज हम बात करेंगे तुरई की एक ऐसी वैरायटी किसान मित्रों जिसकी आप बुआई, अगेती बुआई करके आप बहुत ही बेहतरीन फ़ायदा पा सकते हैं, क्योंकि ये तुरई की ऐसी वैरायटी है जो कि बहुत ही कम समय में आपको बहुत बढ़िया उत्पादन देखने को मिलता है। इसकी टक्कर की मुझे नहीं लगता और कोई वैरायटी होगी, लेकिन जो है इसका पौधा, इसकी खासियत ये है किसान मित्रों की इसका छोटा ही पौधा होता है, एक फुट का होगा। जैसे ही इसका थोड़ा सा तना निकलता है, थोड़ा सा इसकी बढ़वार होती है, उसमें छोटी छोटी बत्तियाँ निकलने लगती हैं और इसको हम वीएनआर के नाम से जानते हैं किसान मित्रों। इस वजह से अगर आपने तुरई का और कोई सीड अभी नहीं ख़रीदा है तो मैं तो यही सजेस्ट करूँगा कि आपको यही सीड लेना चाहिए, क्योंकि मैं पाँच छः साल से यही सीड का इस्तेमाल कर रहा हूँ। इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी देखी गई है। इसकी मैं आ, जितनी भी मतलब प्रशंसा करूं, क्योंकि मुझे तुरई की क्वालिटी अपने मार्केट में जब रखता हूं तो सबसे अच्छी मुझे अपनी ही आ, ये तुरई का सीड है जो उसी का वैरायटी अच्छा लगता है, मतलब प्रचलित है, ऐसा कुछ कहने को नहीं है इसके बारे में। तो आप इसका आसानी से मार्केट में अवेलेबल है, आप इसको ले सकते हैं किसान मित्रों। और एक ज़रूरी बात, अगर आपने तुरई की अभी बुआई नहीं की है तो जल्द से जल्द करें। अगर आपका खेत खाली नहीं है फिर भी मैं एक आपको ऐसा नुस्खा बताऊंगा जिसकी वजह से आप अगेती तुरई की बुआई मतलब छः सात दिन में कर सकते हैं। तो उसको हम नेक्स्ट वीडियो में रखेंगे, क्योंकि उसको विस्तार में बताना पड़ेगा। आप लहसुन या आलू इन सब की खेती, मतलब ये सब खेत आपके फंसे पड़े हैं तो इनमें आप बुआई कर सकते हैं किसान मित्रों, उसके बारे में बताऊंगा। और तुरई यही बोइएगा किसान भाइयों। अगर इससे अच्छी आप कोई वैरायटी जानते हैं तो ज़रूर मुझे बतलाइएगा। मुझे यकीन है कि मेरी ही ये तुरई की वैरायटी बेस्ट होगी। धन्यवाद किसान भाइयों।